हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI की पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों, जैसा मैंने आप लोगों से वादा किया था, आज आपके सामने मैं लेकर उपस्थित हूं हिंदी की एक बहुत ही शानदार सीरीज, जिसमें हम टॉपिक वाइज चीज़ों को पढ़ेंगे, यानी कि हिंदी के जो टॉपिक्स हैं, या आज क्योंकि हिंदी दिवस है, आपको हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर के दिन हम हिंदी दिवस मनाते हैं और जब हिंदी दिवस की बात आज हम लोग कर रहे हैं तो आज मतलब कितना मतलब एक शुभ घड़ी जैसा हो गया है कि हिंदी दिवस भी है और आज एक हिंदी की नई सीरीज का शुभारंभ कर रहे हैं, जिसमें हम हर विषय को इन क्वेश्चंस के माध्यम से समझेंगे, साथ में क्वेश्चन क्वेश्चन नहीं करेंगे, इसका कॉन्सेप्ट भी क्लियर करेंगे, यानी कि आप एक ही वीडियो में कॉन्सेप्ट भी समझ जाएंगे और उसी के साथ में आपके क्वेश्चंस की PRACTICE भी हो जाएगी। तो ये जो सीरीज है, इसका नाम जैसा आप पहले थंबनेल पे देख ही चुके हैं, इस सीरीज का नाम है चंद्रशेखर सीरीज। ठीक है, नाम किस नाम पे है? तो चंद्रशेखर किसको कहते हैं? चंद्रशेखर आ, उसको कहते हैं जिसके माथे पर चंद्रमा होता है, यानी कि आप देख सकते हैं पर्यायवाची किसका हो गया, शिव जी का हो गया। परंतु यहाँ पर इसकी जो मूल भावना है वो हमारे क्रांतिकारी के ऊपर है, जिनका नाम था चंद्रशेखर आजाद। तो उन्हीं के ऊपर मैंने ये एकदम निडर निर्भीक सीरीज आप लोगों के लिए चालू की। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपको पता है आपको क्या करना है, ठीक है। बाकी हम लोग बिना देरी किए, बिना आपका समय व्यर्थ किए आप लोगों को पढ़ाना शुरू करते हैं। तो आइए जल्दी देखते हैं। देखो आज का टॉपिक जो है, सबसे पहले देखो मैं सोच रहा था कि आपका टॉपिक वर्णमाला ले लें, ठीक है, या कोई अन्य टॉपिक ले लें, पर मुझे लगा कि वर्णमाला से ही ज़्यादातर लोग शुरू करते हैं, ज़्यादातर अध्यापक शुरू करते हैं, और मैंने भी आज तक जब हिंदी की शुरुआत की है तो वर्णमाला से ही की है, कभी संज्ञा इत्यादि से नहीं की है। तो आज से आज जब हम शुरुआत कर रहे हैं, आज जो हम प्रारंभ कर रहे हैं, आरंभ है प्रचंड बोल, मस्तकों के झुंड आज, जंग की घड़ी की तुम गुहार दो, ठीक है। तो उसमें जंग की घड़ी में क्या गुहार है? आज संज्ञा की गुहार है, जिसको अंग्रेजी में नाउन कहा जाता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, परंतु आपको इसकी समझ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो क्वेश्चन के माध्यम से चीज़ों को हम समझेंगे, देखेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, मैं एक बार पेन का कलर चेंज। पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से संज्ञा शब्द है, यानी कि यहां पर आपके चार शब्द दे रखे हैं और चार शब्दों में यहां पर आपको एक शब्द दे रखा है यह, दूसरा दे रखा है जीना, तीसरा है पहाड़ और चौथा है पुराना। यानी कि आपको इन चारों शब्दों में से sangya शब्द को पहचानना, यानी कि वो शब्द जो sangya है, नाउन है, उसको पहचानना है। देखो, इसके लिए आपको व्याकरणिक समझ का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, sangya से लेकर अव्यय तक आपको पता होना चाहिए। यानी sangya क्या होती है, उसके बाद आपका सर्वनाम क्या होता है, उसके बाद आपका sangya के कितने भेद हैं, उसके बाद आपका विशेषण क्या है, क्रिया विशेषण क्या है, क्रिया क्या है, ये सब चीज़ों को आपका पता होना ज़रूरी है। मैं मान के चल रहा हूँ आपको बेसिक बेसिक जानकारी है। देखिए जो यह है, यहाँ पर लिखा हुआ यह, यह क्या होता है, एक सर्वनाम का प्रकार है। यह क्या है यहाँ पर, सर्वनाम है, ठीक है, सर्वनाम है। जीना क्या है, जीना, जीना है ना, टू लिव, जीना। तो जीना क्या है यहाँ पर, जीना यहाँ पर क्रिया है। क्या है, क्रिया है। तीसरी बात है पहाड़। देखो हम बात करते हैं कि पहाड़, तो पहाड़ से आपको क्या फील हो रहा है? अब हम अगर पहाड़ का नाम ले रहे हैं हिमालय, है ना, तो ये क्या है, sangya में चला जाता है। क्या चला जाता है, sangya में चला जाता है। एक बार मैं आपको बताता हूँ sangya क्या चीज है। नाउन के बारे में क्या बोला जाता था, ए पर्सन, प्लेस और ये वो फलाना ढिमका, बहुत लंबी चीजें बोली जाती थी। इसी का हिंदी में रूपांतरण sangya में बोला जाता है कि जिससे किसी व्यक्ति, वस्तु के नाम के बारे में, उसके गुणधर्म के बारे में इत्यादि के बारे में पता लगता है, उसको sangya कहते हैं। मैं सीधे सीधे आपको बात बता दूं, sangya किसको कहते हैं, नाउन किसको कहते हैं। किसी भी नाम को, किसी भी नाम को sangya कहा जाता है, किसी भी नाम को sangya कहा जाता है। कोई भी नाम है वो sangya है। ये सीधे सीधे आपको बात समझ लेनी, ठीक है। उसके नाम को sangya कहा जाता है, उसके गुणों के बारे में, उसके धर्म के बारे में, उसके स्वभाव के बारे में। धर्म का मतलब यहाँ पर हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई नहीं है, धर्म का मतलब है जो गुण उसमें है उनको धारण करने की क्षमता धर्म है, ठीक है। तो किसी कोई भी नाम जो है वो क्या है आपका, वो आपका sangya कहलाता है। साधारण शब्दों में ये बात है। पहाड़ जो है, पहाड़ यहाँ पर आपका sangya है, ठीक है, sangya है। और sangya के भी सामान्यतः क्या रहते हैं, sangya के भी पांच भेद बताए गए हैं। अभी आपको और भी क्लैरिफाई करूंगा। उन पांच भेदों में ये जो sangya का भेद है ये jativachak sangya है, यानी कि जो शब्द किसी पूरे समूह को रिप्रेजेंट करता है, समूहवाचक sangya नहीं है, किसी आ, मतलब पर्टिकुलर समूह की जाति के बारे में बात करता है, है ना, किसी व्यक्ति मतलब एक जाति के बारे में बात करता है, उसको कहते हैं। जैसे आप बात करें नर, तो आप नर बात कर रहे हैं तो आप किसी पर्टिकुलर पुरुष की बात नहीं कर रहे हैं, आप पूरी नर जाति की बात कर रहे हैं। आप बोल रहे हैं मादा, है ना, स्त्री, तो आप किसी पर्टिकुलर स्त्री की बात नहीं कर रहे हैं, आप पूरी की पूरी स्त्री जाति की बात कर रहे हैं। और जब आप पहाड़ की बात यहाँ पर कर रहे हैं तो यहाँ पर आप पर्टिकुलर किसी पर्वत के नाम का जिक्र नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम पहाड़ जाति की बात कर रहे हैं। तो पहाड़ क्या है यहाँ पर, आपका jativachak sangya है। यही हमारा उत्तर यहाँ पर।
उसके बाद पुराना, पुराना क्या होता है? देखो पुराना क्या होता है? पुराना कपड़ा, पुराना घर, पुराना मकान, पुराना को आपका स्वेटर। तो पुराना क्या है? ये यहाँ पर आपके गुण और अवगुण के बारे में मतलब बता रहा है, ठीक है। किसी के लिए गुण हो सकता है, किसी के लिए अवगुण हो सकता है। तो जो गुण अवगुण का जिक्र करता है उसको क्या कहते हैं? उसको विशेषण कहा जाता है। उसको क्या कहा जाता है? विशेषण कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या है? पहाड़ है क्या? संज्ञा है। पहाड़ क्या है दोस्तों? संज्ञा है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं। अब आप में से आंख मीच के लोग क्या लगा देंगे? सीधे लगा देंगे पांच भेद होते हैं, जबकि यहाँ पर बिल्कुल गलत है। व्युत्पत्ति के आधार पर यानी कि उनकी बनावट के आधार पर, है ना, उनकी उत्पन्न होने के आधार पर संज्ञा के व्युत्पत्ति के आधार पर, संज्ञा के व्युत्पत्ति के आधार पर, ध्यान से देखते रहिए, समझते रहिए। व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के बंधुवर तीन भेद होते हैं। पहला भेद है आपका रूढ़ संज्ञा, ठीक है, दूसरा है आपका यौगिक संज्ञा, ठीक है, और तीसरा है आपका योग रूढ़ संज्ञा। क्या होगा? योग रूढ़ संज्ञा। आप बोलोगे कि सर ये तो शब्दों की बात यहाँ पर हो रही है, किसकी? शब्दों की बात यहाँ पर हो रही है। एक सेकंड, आप एक मिनट होल्ड कीजिए, एक इंपॉर्टेंट कॉल आ रहा है। कई बार कुछ कॉल्स इंपॉर्टेंट आ जाती है, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, ठीक है। तो देखो आपको लग सकता है अरे ये तो सर शब्दों की, शब्दों के बारे में बता रहे हो, रूढ़ शब्द होते हैं, यौगिक शब्द होते हैं, योग रूढ़ होते हैं। नहीं, संज्ञा भी होती है। उत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के प्रकार होते हैं। अगर सामान्यतः आपसे पूछा जाए कि संज्ञा के कितने प्रकार हैं, तो आप बोल देंगे पांच प्रकार है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक और समूहवाचक। अब ये पांच संज्ञा के प्रकार बोल देंगे। परंतु जब बात आएगी व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने प्रकार हैं, तो तीन प्रकार है। रूढ़, रूढ़ संज्ञा वो संज्ञा होती हैं या वो संज्ञा शब्द होते हैं जिनके सार्थक टुकड़े नहीं किए जा सकते, जिनके सार्थक टुकड़े नहीं किए जा सकते। जैसे राम है, राम क्या है? संज्ञा है। राम किसी का नाम है, यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा है, पर्टिकुलर किसी आदमी को, किसी व्यक्ति को इंडिकेट कर रहा है।
तो राम क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है, पर आप राम के सार्थक टुकड़े नहीं कर सकते। जैसे आपने लिखा रथ, ठीक है, रथ क्या है? रथ एक क्या है? आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा में चला जाएगा। रथ के बारे में बात हो रही है, पर्टिकुलर किसी रथ के बारे में बात हो रही है, ठीक है। आप बात कर सकते हैं दल की, है ना, दल जो शब्द है यहाँ पर, है ना, दल जो शब्द है, दल किसमें चला जाएगा? आपका समूहवाचक संज्ञा में चला जाएगा। तो आप इनको तोड़ सकते हैं क्या? नहीं। तो ऐसी संज्ञाएँ जिनको हम तोड़ नहीं सकते, जिनको हम तोड़ नहीं सकते सार्थक टुकड़ों में, उनको रूढ़ संज्ञा कहते हैं। उसके बाद यौगिक संज्ञा। यौगिक संज्ञा वो होती है जो क्या होती है आपकी आ, दो जिनको हम सार्थक टुकड़ों में तोड़ सकते हैं, जिनको हम सार्थक टुकड़ों में तोड़ सकते हैं, ठीक है। जैसे आप देखो विद्यालय, अगर बात की जाए विद्यालय की तो विद्यालय एक संज्ञा है, ठीक है, विद्यालय एक संज्ञा है, परंतु आप इनको तोड़ सकते हो आराम से, कोई इशू नहीं है, विद्यालय हुआ। और अगर आप बात करें योग रूढ़ की, तो योग रूढ़ जो संज्ञा होती है वो दो भिन्न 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 सार्थक शब्दों से मिलकर बनी होती हैं, सार्थक शब्दों से मिलकर बनी होती हैं, परंतु इनके अर्थ जो होते हैं वो बिल्कुल भिन्न निकलते हैं, वो बिल्कुल अलग निकलते हैं, ठीक है, वो बिल्कुल अलग निकलते हैं। जैसे जैसे बहुव्रीहि समास के उदाहरण योग रूढ़ संज्ञा के ही उदाहरणों में आपके चले जाएँगे। जैसे लंबोदर, ठीक है, लंब प्लस उदर, लंब जमा उदर, तो लंब और उदर, देखो लंब का अलग अर्थ निकल रहा है, उदर का अलग अर्थ निकल रहा है, परंतु जब दोनों एक साथ आ गए तो दोनों सार्थक शब्द हैं, उन शब्दों से मिलकर जो संज्ञा बन रही है लंबोदर, तो उसका अर्थ कुछ और निकल रहा है। तो ये चीज क्या हो जाएगी, लंबोदर यानी गणेश, है ना, गणेश जी के बारे में ये बात आती है। तो ये तीन प्रकार की रूढ़ वो जिनके हम सार्थक टुकड़े नहीं कर सकते, यौगिक वो जिनके हम सार्थक टुकड़े कर सकते हैं, और योग रूढ़ वो जो भिन्न भिन्न सार्थक शब्दों से मिलकर बनी है और परंतु उसका अर्थ अलग निकलता है, तो ये तीन हो जाएँगी। तो रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ तीन होती हैं। क्या होती हैं? व्युत्पत्ति के आधार पर क्या होती हैं दोस्तों? तीन प्रकार की संज्ञा आपकी होती है। अगला प्रश्न है हमारा, ये देखिए यहाँ पर vyaktivachak sangya का चयन कीजिए। क्या लिखा है? vyaktivachak sangya का चयन कीजिए। तो यहाँ पर देखो क्या है, मोहन एक परिश्रमी और ईमानदार बालक है। तो यहाँ पर देखो संज्ञा क्या है, मोहन है, और मोहन क्या है, मोहन किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को बता रहा है। और जब कोई संज्ञा किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को इंडिकेट करती है तो वहाँ पर क्या होती है, आपकी vyaktivachak sangya होती है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, मोहन हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, मोहन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न है, आपका घर जिस शहर में है उस शहर का नाम संज्ञा का कौन सा भेद सूचित करता है। क्वेश्चन देखो पूछने वाले ने कितना बढ़िया पूछा, यानी कि आप जिस शहर में रहते हैं, देखो यहाँ पर दो चीज हैं, आप जिस शहर में रहते हैं उस शहर का नाम कुछ भी हो सकता है। मानो आप मेरठ में रह रहे हैं, ठीक है, आपने बोला मेरठ में रह रहे हैं, कोई कह सकता है मैं ग्वालियर में रह रहा हूँ, ठीक है, कोई कह सकता है मैं भीलवाड़ा में रह रहा हूँ, ठीक है, इस तरह से कोई कुछ भी कह सकता है, अलग अलग सिटी का नाम ले सकता है। तो देखो, आपके शहर का नाम जो है वो केवल आपके शहर को ही इंगित कर रहा है, वो वो और किसी का नाम तो नहीं है। अगर मेरठ की बात हो रही है तो मेरठ की बात हो रही है, ऐसा तो नहीं है मेरठ दस बीस तीस है या जातिवाचक है। जातिवाचक शब्द क्या है यहाँ पर? जातिवाचक sangya है शहर, क्योंकि शहर बहुत सारे हैं, तो ये जातिवाचक sangya है पूरी आपकी। परंतु जब बात करें अपने शहर के नाम की, तो अपने शहर का नाम क्या होता है आपका? vyaktivachak sangya होता है, ये बात ध्यान रखनी। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित विकल्पों में से किस विकल्प में सभी शब्द vyaktivachak संज्ञाएं हैं? मैंने पहले ही बता दिया है, जब vyaktivachak sangya क्या होती है? vyaktivachak sangya वो होती है जहां पर पर्टिकुलर किसी का इंडिकेशन होता है, किसी व्यक्ति का, किसी वस्तु का, किसी शहर का, किसी आ, पर, पर्वत के नाम का, ठीक है, किसी भी चीज का, किसी नदी के नाम का, जहां पर किसी पर्टिकुलर चीज को इंडिकेट किया जाता है उसको vyaktivachak sangya कहते हैं। जैसे यहां पर देखो क्या लिखा है, राम, तो राम है किसी व्यक्ति का नाम है। दूसरा है रामचरितमानस, एक पुस्तक का नाम है पर्टिकुलर। गंगा एक नदी का नाम है, तो ये पहले वाला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। राम, रामचरितमानस और गंगा, ये तीनों vyaktivachak संज्ञाएं हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप कृष्ण, कृष्ण है भगवान का नाम है या किसी व्यक्ति का नाम हो सकता है। कामायनी किसी पुस्तक का नाम। मिठास जो है, मिठास जो है वो bhavvachak sangya में चला जाएगा। लखनऊ जो है आपका और आम जो है वो vyaktivachak sangya है। बुढ़ापा आपका bhavvachak sangya में चला जाएगा। ममता जो है वो bhavvachak sangya है। वकील जो है वो आपका jativachak sangya है और पुस्तक जो है वो भी आपका jativachak sangya है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो ये सब आपके ऑप्शन गलत हो जाएंगे, यही आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से sangya शब्द कौन सा है? तो यहां पर देखो क्या लिखा है, गंगा। क्या लिखा है? गंगा। एक नदी का नाम लिखा है, नदी का नाम लिखा है एक का। अगर लिखा होता नदी, तो नदी क्या है? नदी पूरी नदी जाति को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो jativachak sangya है। परंतु यहां पर नदी का नाम लिख दिया गया है, इसका मतलब यहां पर व्यक्तिवाचक sangya है, तो ये हमारा sangya शब्द हो जाएगा। जबकि पुराना विशेषण, नीला विशेषण, मोटा विशेषण, ये तीनों विशेषण हो जाएंगे और ये यहाँ पर क्या है आपका, आपका sangya हो जाएगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, प्रतिवर्ष नदी में बाढ़ आ जाती है, वाक्य में किस प्रकार की sangya है? तो यहाँ पर sangya क्या ले है, ये देखिए ये sangya है यहाँ पर नदी। तो नदी मैंने अभी बताया, अगर पर्टिकुलर नदी का नाम लिया जा रहा है, अगर पर्टिकुलर नदी का नाम लिया जा रहा है तो vyaktivachak sangya है, और यदि नदी की बात की जा रही है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, jativachak sangya हो जाएगा, क्योंकि पूरे नदी जाति को ये शब्द इंडिकेट कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये बात आपको समझनी चाहिए। अगला प्रश्न है हमारा, पशु चर रहे हैं, पशु चर रहे हैं, तो इसमें रेखांकित पद है, भूल गए हैं शायद टाइपिस्ट। यहाँ पर ये क्या है, पशु शब्द है, है ना। तो पशु क्या है, अगर लिखा होता इसमें आ, किसी पशु का पर्टिकुलर नाम कि भाई कुत्ता है, मोती है, कि मोती एक पशु है, तो मोती क्या हो जाता है यहाँ पर व्यक्तिवाचक हो जाता। परंतु पशु की बात आ रही है तो पशु तो पूरे पशु जाति को समर मतलब प्रदर्शित कर रहा है ना। तो पशु क्या है यहाँ पर आपका jativachak sangya है। क्या है आपका, jativachak sangya है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी jativachak sangya है? तो देखो यहाँ पर जो मजदूर है, है ना, अगर किसी बात की करी जाए कि भाई श्याम एक मजदूर है, मान लिया श्याम एक मजदूर है, तो यहाँ पर श्याम को मजदूर की तरह रिप्रेजेंट किया जा रहा है, परंतु जब मजदूर की बात हो रही है तो मजदूर जाति को रिप्रेजेंट किया जा रहा है। तो मजदूर क्या है, जाति है, तो jativachak sangya हो जाएगा। ठीक है, यश है आपका, सेना आपका क्या हो जाएगा, समूहवाचक, ये आपका हो जाएगा, शत्रुता क्या हो जाएगा, भाववाचक हो जाएगा। ठीक है, ये इस यश, यश जो है, यश भी किसमें चला जाएगा, भाववाचक संज्ञा में चला जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, हमारे देश में जयचंदों की कमी नहीं है, जयचंदो संज्ञा के किस भेद को अंतर्गत के अंतर्गत आता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखो एक शब्द है जयचंद, क्या है, एक शब्द है जयचंद और एक शब्द है जयचंदो। क्या लिखा है, जयचंदो। ठीक है, अभी आपको क्या लगता है यहां पर जो जयचंद है ये किसी एक व्यक्ति का नाम है। ठीक है, जयचंद के बारे में कहा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान के जो ससुर थे, है ना, उन्होंने धोखा दिया था। ठीक है, उनको मतलब धोखेबाज एक तरह से माना जा सकता है, या वो कहते हैं ना एक शब्द आता है, क्या कहते हैं उसको, गद्दार, गद्दार होते हैं, गद्दारी करी। तो पृथ्वीराज चौहान की मृत्यु का कारण ये जयचंद बने। ठीक है, जयचंद का जो पर्टिकुलर नाम यहाँ पर आ रहा है, तो जयचंद की बात हो रही है तो यहाँ पर क्या है, vyaktivachak sangya है। परंतु जब हम इस शब्द को बहुवचन में लेके चले जा रहे हैं तो जयचंदों की यहाँ पर बात हो रही है, तो जयचंदों की बात यानी इसका मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि बहुत सारे व्यक्ति जिनका नाम जयचंद है उनको खड़ा कर दिया और बोल दिया कि भाई जयचंदो है। नहीं, यहाँ पर आंतरिक भावना परिवर्तन हो रही है। जयचंदो शब्द का मतलब है गद्दारों से, किससे, गद्दारों से। और जयचंदों का मतलब जो निकल कर आ रहा है यानी कि एक ऐसे व्यक्तियों की जाति को निरूपित कर रहा है जो धोखा देने में निपुण है। तो जयचंदो में किसमें आ जाएगा आपका, जयचंदो यहां पर आपके jativachak sangya में आ जाएगा। उम्मीद कर रहा हूं आपको ये चीज समझ में आ रही होगी। अगला प्रश्न है हमारा, कवि शब्द कौन सी संज्ञा का है? ठीक है, कवि शब्द, तो कवि जो शब्द है ये क्या क्या इंगित कर रहा है इससे? तो पूरी की पूरी कवि जाति को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, पूरी की पूरी कवि जाति को कर रहा है। देखो द्रव्य कुछ नहीं है, भाव कुछ नहीं है, व्यक्ति किसी पर्टिकुलर व्यक्ति का तो नाम कह नहीं रहे हैं आप। ठीक है, तो किसी जाति को इंगित कर रहा है ये कवि शब्द, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला प्रश्न है।
जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार की वस्तुओं एवं व्यक्तियों का बोध हो उन्हें क्या कहते हैं? लीजिए परिभाषा भी आ गई। जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार के व्यक्तियों का, जैसे मैंने बोला जयचंदो बोला, तो जयचंदो से क्या हुआ? जयचंदो से मतलब क्या हुआ? यहाँ पे गद्दारों से हुआ। तो ये जयचंद एक ही प्रकार के यानी गद्दार प्रकृति के व्यक्तियों के पूरे के पूरे किसको एक पूरी एक क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पूरी की पूरी एक क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार की वस्तुओं, है ना, जैसे नदी तो सब नदियों की बात, जैसे कवि तो सब कवियों की बात, जैसे जयचंदो तो सभी जय गद्दारों की बात, ठीक है। तो जिन संज्ञाओं से एक ही प्रकार की वस्तुओं अथवा व्यक्तियों का बोध हो उन्हें क्या कहते हैं? हमारा jativachak sangya उनको कहा जाता है। बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। jativachak sangya शब्द है, अब बताओ उसमें jativachak sangya शब्द कौन सा है, बताओ। कामायनी किसी पुस्तक का पर्टिकुलर नाम यानी कि vyaktivachak sangya. आम किसी फल का पर्टिकुलर नाम यानी कि vyaktivachak sangya. रसीला यानी कि किसी चीज के गुण और दोष को बताने वाला यानी कि विशेषण। और यहां पर वकील यानी कि पूरी की पूरी वकील जाति को रिप्रेजेंट करने वाला है, इसलिए उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? वकील यहां पर jativachak sangya हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया है। गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया है, वाक्य में sangya किस से किस रूप में परिवर्तित हो रही है? बड़ा इंपॉर्टेंट CONCEPT है। सामान्यतः हम जो परिवर्तन देखते हैं, संज्ञाओं में भी आपस में परिवर्तन देखते हैं, वो jativachak sangya से bhavvachak sangya के बीच में परिवर्तन देखते हैं। जैसे बात हो रही है मनुष्य, तो मनुष्य जाति की पूरी बात हो रही है, परंतु उसमें ता प्रत्यय यदि हम लगा देते हैं, क्या ता प्रत्यय लगा देते हैं, तो मनुष्यता हो जाएगा। और मनुष्यता क्या है? एक भाव है, है ना। इंसानियत क्या है? एक भाव है। तो सामान्यतः नियम क्या रहता है? एक ही नियम है संज्ञाओं के परिवर्तन का, वो है jativachak sangya से bhavvachak sangya में परिवर्तन। परंतु एक चीज और भी है यहां पर जरूरी, कई बार कई बार क्या रहता है, कई बार जो jativachak sangya होती है वो vyaktivachak sangya की तरह से भी बर्ताव करती है, ठीक है। jativachak sangya जो होती है वो किस तरह से बर्ताव करती है? किन्हीं विशेष मुद्दों में vyaktivachak sangya की तरह बर्ताव करती है। जैसे आप यहाँ पे देखो, शब्द क्या लिखा, ये पूरा क्या लिखा है, गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया। तो यहाँ पर जो ये गांधी शब्द है, ठीक है, अगर आप नॉर्मली गांधी शब्द देखें, यानी कि गांधी, जिन जिन लोगों के सरनेम गांधी हैं, है ना, उन सबको रिप्रेजेंट कर रहा है। जिन जिन लोगों के सरनेम गांधी हैं उन सबको रिप्रेजेंट कर रहा है ये ये वर्ड। परंतु यहाँ पर ये शब्द जातिवाचक होते हुए भी, पूरी की पूरी गांधी सरनेम वाले लोगों को रिप्रेजेंट करते हुए भी जब यहाँ पर ये प्रयोग हो रहा है तो ये किसी जाति के बारे में इंडिकेट ना करते हुए महात्मा गांधी के बारे में बता रहा है। किसके बारे में? समझ रहे हैं आप बात? ये महात्मा गांधी के बारे में ये चीजों को बता रहा है, समझा रहा है, इसलिए यहाँ पर ये क्या है, एक व्यक्तिवाचक संज्ञा की तरह से बिहेव कर रहा है। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि यह शब्द जो है गांधी, वो jativachak sangya होते हुए भी vyaktivachak sangya की तरह से अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगला प्रश्न है, राज्यपाल में कौन सी संज्ञा है? देखो, जब आप राज्यपाल की बात करते हैं तो किसी एक आदमी का नाम तो नहीं है। राष्ट्रपति द्वारा राज्य के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर नियुक्त एक पद का नाम है राज्यपाल। क्या है? एक पद का नाम है राज्यपाल। तो राज्यपाल कोई अकेला व्यक्ति तो नहीं होता, तो राज्यपाल तो हर राज्य में होते हैं। तो राज्यपाल यहाँ पर क्या है? राज्यपाल जो जाति है, हालाँकि जाति नहीं, समझने का प्रयास करना, राज्यपाल जो जाति है मतलब जितने भी राज्यपाल हैं जो उस पद पर लोग बैठेंगे उन सबको रिप्रेजेंट कर रहा है राज्यपाल शब्द। तो क्या हो जाएगा आपका? jativachak sangya यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, लहर किस प्रकार की संज्ञा है? लहर जो है वो किस प्रकार की संज्ञा है? समूहवाचक संज्ञा है, jativachak sangya है, bhavvachak sangya है या आपकी vyaktivachak sangya है? लहर जो है वो आपका jativachak sangya हो जाए, क्योंकि लहर जो है, आप आप बोलेंगे, जैसे आप बोले समुद्र में लहर उठ रही है, तो समुद्र में जो लहर उठ रही है वो एक थोड़ी उठी, एक उठी खत्म, नहीं, वहाँ पर वो बहुत ज्यादा जो जो ऐसे आकृतियाँ बन रही हैं समुद्र में, ऐसे आकृतियाँ जो पूरी की पूरी बन रही हैं, उन आकृतियों को ये अकेला शब्द रिप्रेजेंट कर रहा है लहर। तो ये क्या हो जाएगा आपका? jativachak sangya आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है, समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन था। समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन था, तो इस बात में क्या है, ये नेपोलियन जो है, देखो अब यहाँ पर आप एक चीज नोटिस करो, नेपोलियन की यदि बात हो, खाली अगर नेपोलियन लिखा जाए यहाँ पर, ठीक है, ये शब्द जो है ये मैं दो बार लिख लेता हूँ, नेपोलियन, नेपोलियन है ना, नेपोलियन, ये शब्द मैं दो बार लिख लेता हूँ। नेपोलियन शब्द की बात हो रही है तो यहाँ पर नेपोलियन बोनापार्ट जो एक कुशल योद्धा था, छोटी रास का व्यक्ति, जिसने मतलब कई कई युद्ध लगातार जीते, लगातार जीते, तो यहाँ पर जब उसके संदर्भ में बात होगी तो ये आपका vyaktivachak sangya कहलाएगा। परंतु जब हम कह रहे हैं कि समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन है, यानी कि हम इंगित कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्योंकि नेपोलियन ने बहुत सारे युद्ध एक साथ जीते, तो वो वीर कहलाया। यानी कि नेपोलियन शब्द का एक अर्थ क्या निकल के आ रहा है, उस पर्टिकुलर व्यक्ति से भी आ रहा है, परंतु उसकी उसकी वीरता के कारण उसी का नाम एक जातिवाचक संज्ञा की तरह से प्रयोग होने लगा, क्योंकि नेपोलियन का मतलब जो एक बारीक अर्थ निकल के आ रहा है वो वीर लोगों की कैटेगरी से निकल के आ रहा है, वो योद्धाओं की कैटेगरी से निकल के आ रहा है जिन्होंने कई कई युद्ध लगातार जीते, सौ सौ युद्ध जिन्होंने जीते एक साथ। बात समझ में आ रही है? तो नेपोलियन जो शब्द है, भारत का नेपोलियन, यहां पर ये जातिवाचक, जिस प्रकार जयचंद और जयचंदों वाली बात थी, उसी प्रकार नेपोलियन और नेपोलियन वाली बात है। अगर खाली नेपोलियन जो है कि नेपोलियन बोनापार्ट ने इतने युद्ध जीते, तो नेपोलियन क्या है? तो व्यक्तिवाचक है। परंतु जब समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन है ये शब्द प्रयोग हो रहा है, तो नेपोलियन यहां पर जातिवाचक संज्ञा। मुझे लगता है कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे। अगला है यहां पर देखिए, शैशव। शैशव शब्द से बना संज्ञा शब्द है, है ना। जो शैशव शब्द है वो क्या चीज है? देखो, जो संज्ञा शब्द किसी भाव के बारे में, किसी वस्तु के गुण के बारे में, वस्तु के धर्म के बारे में, वस्तु के स्वभाव के बारे में, वस्तु की या व्यक्ति की, वस्तु व्यक्ति साथ साथ चल रहा है, जो संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु की अवस्था के बारे में, गुण के बारे में, अवगुण के बारे में, अवस्था के बारे में, धर्म के बारे में बताता हो, वो भाववाचक संज्ञा है। जो भाव की बात करता हो। तो शैशव क्या है? शैशव मतलब है बालपन, शिशुपन। तो शैशव क्या है? एक अवस्था है। तो अवस्था है तो क्या है आपका? सीधा क्या आ जाएगा? आपका भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। यहां पर देख लीजिए, समझ लीजिए, भाववाचक संज्ञा की परिभाषा आ गई है। जिस संज्ञा शब्द से किसी के गुण, वस्तु या व्यक्ति के गुण या दोष या दशा यानी कि अवस्था आदि का बोध होता है, उसे क्या कहते हैं? आंख बंद करके लगाना है, भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। अब यहां पर देखिए, ये क्या लिखा हुआ है? निजत्व संज्ञा शब्द है। निजत्व संज्ञा शब्द है। निजत्व, निजत्व का मतलब होता है यहां पर अपनापन। निजत्व का अर्थ क्या होता है? अपनापन, ठीक है। और अपनापन जो बना है वो किससे बना है? वो अपना से बना है। किससे बना है? अपना से बना है, ठीक है। अगर इसको बिल्कुल हिंदी में ले लें, निज से बना है निजत्व, निज से बना है निजत्व। देखो, मैंने अभी आपको एक बात बताई।
bhavvachak sangya एक ऐसी संज्ञा है जिसका रूपांतरण और भी प्रकार के शब्दों से हो सकता है। जैसे bhavvachak sangya बनाई जा सकती है किससे? jativachak sangya से। किससे? jativachak sangya से भी इसका प्रादुर्भाव होता है। प्रत्यय लगा देते हैं बाद बाद में, ता जोड़ देते हैं, त्व जोड़ देते हैं, ई जोड़ देते हैं, तो आपका क्या बन जाता है? आपका bhavvachak sangya बन जाता है जातिवाचक से। दूसरा, विशेषण को विशेषण के साथ प्रत्यय लगा देंगे आप, विशेषण के साथ प्रत्यय लगा देंगे तो बन जाएगा, ठीक है। सर्वनाम के साथ में प्रत्यय लगा देंगे तो भी बन जाएगा, ठीक है। क्रिया के साथ शब्द लगा देंगे तो भी बन जाएगा। और पांचवा है अव्यय के साथ में लगा देंगे तो भी बन जाएगा। एक चीज है आपको, एक एक मैं क्लैरिफाई कर देता हूं चीजें आपको। सामान्यतः पुस्तकों में आपको यही लिखा मिलेगा कि bhavvachak sangya को कितने प्रकार से बनाया जा सकता है, तो आप गिन देंगे एक दो तीन चार पांच, पांच तरह से बनाया जा सकता है। मैक्सिमम बुक्स में यही मिलेगा, पेपर में भी आएगा तो पेपर में भी आपको पांच जगह ही लगाना है, क्योंकि आयोग वगैरह सब पांच ही मानते हैं। परंतु अगर आप मानक व्याकरण को देखें, मतलब स्टैंडर्ड आप ग्रामर को देखें, जो मतलब प्रामाणिक है, स्टैंडर्ड है, अपना में सुदृढ़ है, संशोधित है, ऐसी व्याकरण को यदि आप देखते हैं तो वहां पर पांच नहीं छह प्रकार से bhavvachak sangya को बनाया जा सकता है। और छठे वाला है आपका क्रिया विशेषण। क्या? क्रिया विशेषण। आप क्रिया विशेषण से बना सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट है, यहां पर जो चेंज आ रहा है, निज जो है, निज, निज सर्वनाम है, और निज सर्वनाम में त्व प्रत्यय जोड़ करके हमने निजत्व रूपी bhavvachak sangya बनाई है, तो ये हमारा यहाँ क्या हो जाएगा? bhavvachak sangya हो जाएगा। उम्मीद कर रहा हूं CONCEPT भी आपके दिमाग में जा रहा हो। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बुढ़ापा एक प्रकार का अभिशाप है, रेखांकित शब्द की क्या करना है आपको? रेखांकित शब्द की आपको संज्ञा बतानी है। रेखांकित शब्द है बुढ़ापा, तो अभी क्या पढ़ा हमने? अभी पढ़ा हमने क्या? जिस संज्ञा शब्द से किसी के गुण का, दोष का, दशा यानी कि अवस्था का पता लगता हो। और मेरे मित्र, मेरे बंधु, बुढ़ापा क्या चीज है? बुढ़ापा दशा ही तो है, बुढ़ापा अवस्था ही तो है। बुढ़ापा क्या है? अवस्था है, तो अवस्था को दर्शा रहा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा? bhavvachak sangya हो जाएगा। समझ में आई बात? अगला है, शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्दों का कौन सा भेद है? अभी मैंने बताया कि bhavvachak sangya जो है, मनुष्यता क्या है? मनुष्यता एक भाव है, इंसानियत एक भाव है, तो मनुष्यता क्या हो जाएगा? भाववाचक। परंतु एक बात क्लियर आपको मैं कर देता हूं, मनुष्यता यहां पर शब्द लिख लेते हैं मनुष्य, और यहां पर लिख लेते हैं शब्द मनुष्यता। क्या लिख लेते हैं मित्रों? मनुष्यता यहां पर लिख लेते हैं। मनुष्य क्या है? मनुष्य पूरी की पूरी मनुष्य जाति को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि ये jativachak sangya है। मैंने अभी बताया कि bhavvachak sangya को कैसे बनाया जाता है। bhavvachak sangya को jativachak sangya में प्रत्यय लगाकर भी बनाया जाता है। और मनुष्य क्या है? jativachak sangya है। और मनुष्यता, और इसी jativachak sangya में हमने ता प्रत्यय लगाया तो हमको मनुष्यता मिला, और मनुष्यता जो है वह bhavvachak sangya. बात समझ में आई कि नहीं आई? बात समझ में आई होगी, क्लियर हुई होंगी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द bhavvachak sangya नहीं है? किसी चीज की मनाही करना एक bhavvachak sangya है। विद्वत्ता यानी कि क्या है? विद्वान, विद्वत्ता। विद्वत्ता क्या है? एक गुण है, तो गुण है, ठीक है, बात समझ में आई। मनाही एक स्थिति है। सोना क्या है? सोना एक द्रव्य है, एक मैटर है, ठीक है, ये हमारा नहीं है, ये हमारा एक द्रव्यवाचक संज्ञा। खुशी क्या है? एक एहसास है, अवस्था है, एक स्टेट है, एक दशा है, तो क्या है आपका bhavvachak sangya. तो मनाही, विद्वत्ता और खुशी ये bhavvachak sangya है, जबकि सोना आपका एक द्रव्यवाचक संज्ञा है। ये बात आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, bhavvachak sangya कितने प्रकार के शब्दों से बनती है? अभी मैंने आपको बताया, यहां पर ये देखिए, bhavvachak sangya पांच प्रकार के शब्दों से बनती है। जातिवाचक संज्ञा से, विशेषण से, सर्वनाम से, क्रिया से और अव्यय से। केवल आपको यहां तक याद रखना है। एक बार फिर से बता देता हूं बंधु, केवल और केवल पांच प्रकार से बनती है, जिसमें पहला है हमारा jativachak sangya. क्या? jativachak sangya. दूसरा बनती है सर्वनाम से, तीसरा बनती है विशेषण से, चौथा बनती है क्रिया से और पांचवा बनती है अव्यय से। ये आपको याद रखना है। परंतु ज्ञानवर्धन के लिए मानक व्याकरण में क्रिया विशेषण से यानी कि एडजेक्टिव से भी आपका क्या बनती है, ये bhavvachak sangya बनती है। परंतु परीक्षा में केवल पांच प्रकार से ही bhavvachak sangya का निर्माण होता है, ये चीज आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी bhavvachak sangya नहीं है? दिल्ली क्या है? दिल्ली किसी शहर का नाम है, vyaktivachak sangya है, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला है लड़का। लड़का क्या है कि किसी एक प्रकार के लिंग को प्रदर्शित कर रहा है ये शब्द, तो ये क्या हो जाएगा हमारा jativachak sangya. मोहन किसी लड़के के नाम को प्रदर्शित कर रहा है, यानी कि vyaktivachak sangya, ये भी गलत हो जाएगा। जबकि बीमारी, बीमारी क्या है? एक दशा है, एक अवस्था है। बीमारी क्या है? दशा है, एक अवस्था है, तो बीमारी हमारा bhavvachak sangya हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, क्रिया से बनने वाली bhavvachak sangya.
क्लियर दिखाई दे रहा है। थकान, थकान क्या होता है, है ना, थकान है, थकान है, और थकान से क्या बन जाएगा हमारा, थकावट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, थकान से हमारा थकावट बन जाएगा। ये चीज आपको ध्यान रखना, ठीक है। अगला है हमारा राष्ट्र की bhavvachak sangya. राष्ट्र की bhavvachak sangya. तो राष्ट्र क्या है, देखो राष्ट्र से क्या बनेगा, आप कॉमन सेंस भी लगा सकते हो। राष्ट्रीय आपने कहीं शब्द सुना है? नहीं। राष्ट्रीय आपने सुना है? हाँ बिल्कुल ये हो सकता है। सौराष्ट्र गुजरात को कहते हैं पहले, और एक क्षेत्र भी है, ये भी नहीं हो सकता। एक है राष्ट्रीयता, ठीक है, क्या है, राष्ट्रीयता। तो एक बात है, अब इन दोनों में पेच फंस गया कि राष्ट्रीय और राष्ट्रीयता में, ठीक है। परंतु एक बात बताइए आप, राष्ट्रीय एक भाव है क्या, या राष्ट्रीयता एक भाव है, नेशनलिज्म एक भाव है या नेशनल एक भाव है? तो नेशनलिज्म जो है, राष्ट्रीयता जो है, वह एक भाव है। तो राष्ट्र से बनने वाली bhavvachak sangya आपकी राष्ट्रीयता है। एक इंपॉर्टेंट बात और ध्यान दे लेना, ता प्रत्यय लगा है। प्रत्ययों को आपको मैं अभी एक स्पेशल क्लास बाद में लूंगा, ठीक है, अलग से पढ़ाऊंगा बिल्कुल तरीके से, और ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे आपके, बस आपको समझते जाना है। अगला प्रश्न है, मानव शब्द के लिए उप-, उपयुक्त bhavvachak sangya का चयन कीजिए। अभी हमने देख लिया मानव क्या है, मानव एक पूरी की पूरी जाति को रिप्रेजेंट कर रहा है, jativachak sangya है। और मानव शब्द में यदि हम ता प्रत्यय लगा दें तो उससे क्या बनेगा, मानवता। मानवता, ह्यूमैनिटी, इंसानियत, मनुष्यता एक भाव है और यही एक bhavvachak sangya बन गई। अगला प्रश्न है हमारा, सुंदर की bhavvachak sangya क्या है? सुंदर क्या है? सुंदर एक विशेषण है। सुंदर क्या है? एक विशेषण है। सुंदर लड़का, लड़का जो है, लड़का क्या है? jativachak sangya. विशेषण क्या होते हैं? विशेषण वो शब्द होते हैं जो sangya और सर्वनाम की गुण और दोषों को बताते हैं। तो सुंदर लड़का, लड़के की विशेषता क्या बताई? सुंदर, तो ये क्या हुआ? विशेषण। और सुंदर जो है इसमें यदि हम ता प्रत्यय लगा देंगे तो सुंदरता बन जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा? आपका एक bhavvachak sangya बन जाएगा। परंतु सौंदर्य भी गलत नहीं है, सुंदरता और सौंदर्य में कोई विशेष अंतर नहीं है, तो दोनों ही सही हो जाएंगे। सुंदर से सुंदरता और सौंदर्य दोनों बन जाएंगे, तो ऑप्शन हमारे सही हो जाएंगे ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से bhavvachak sangya है। bhavvachak sangya के प्रश्न इसलिए ज्यादा आ रहे हैं क्योंकि यही सबसे ज्यादा क्लिष्ट है, यही सबसे ज्यादा क्लिष्ट है। देखो यहां पर bhavvachak sangya क्या है? पराया, अपना, सभ्य, जागरण। देखो एक शब्द है जागृत, क्या है? जागृत। और इसी जागृत शब्द से क्या बनती है एक sangya? bhavvachak sangya, जागरण का निर्माण होता है। इसका जागरण का निर्माण होता है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता सबको प्यारी होती है, वाक्य में रेखांकित शब्द का आ, भेद क्या है? स्वतंत्रता, है ना, इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता। तो स्वतंत्रता क्या है? एक दशा है, एक अवस्था है, दो ही अवस्था है, परतंत्रता और स्वतंत्रता। परतंत्रता का मतलब है किसी और के अधीन होना, स्वतंत्रता यानी किसी के भी अधीन ना होना, अपने आप में स्वच्छंद होना। तो स्वतंत्रता क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका? bhavvachak sangya, ता भी देख सकते हैं, स्वतंत्र से स्वतंत्रता इसमें बन गया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक sangya है? द्रव्यवाचक sangya में क्या है? सिंपल है, द्रव्यवाचक sangya में ऐसे शब्दों का समावेश हो सकता है जो नाप तौल वाले होते हैं। सिंपल बात है, नाप तौल वाले शब्द जो होते हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, मतलब कि ऐसे शब्द जिनको आप नाप तौल में प्रयोग कर सकते हैं। जैसे लोहा है, लोहे को तोला जाता है, ठीक है, दूध है, नापा तोला जाता है, चीनी है, नापा तोला जाता है, तांबा है, नापा तोला जाता है। खटाई को नाप तोल सकते हो क्या भाई? बिल्कुल नहीं। मिठाई को नाप तोल, मिठाई है, अब आपको लग सकता है मिठाई है, इसको नाप तोल सकते हैं, ये तो मिठाई है सर, ये हो जाना चाहिए। ठंड है, ठंड को नाप तोल सकते हैं क्या? नहीं, ठीक है। मिठाई जो यहाँ पर है वो यहाँ पर अपवाद की भांति दिखाई देगा, परंतु इससे बेटर ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा दूध। दूध को आप नाप तोल सकते हैं, द्रव्यवाचक है। और भी एक चीज है यहाँ पर, द्रव्य का मतलब क्या है, आपको एक सामान्य परिभाषा यहाँ पर मिली है नाप तोल वाली, तो यहाँ पर इन दो सेक्शन में आपकी लड़ाई हो जाएगी कि सर मिठाई तो एक किलो तुलवा के लाते हैं, आप ये क्या बता रहे हो? बात बिल्कुल सही है, ये पॉइंट सेकेंडरी है, परंतु इस शब्द को आपको ध्यान रखना जरूरी है। द्रव्य, द्रव्य क्या है? द्रव्य यहाँ पर आपका मैटर है। क्या है? मैटर, मैटर, द्रव्य की बात हो रही है, पदार्थ की बात हो रही है। पदार्थ क्या चीज होती है? पदार्थ वो चीज होती है जिसका कोई ना कोई वजन होता है और जो कुछ ना कुछ स्थान को घेरती है। तो क्या आपका जो मिठाई है वो स्थान को घेरेगी? बिल्कुल घेरेगी, बिल्कुल घेरेगी। तो यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट हमारा ये फंस जाएगा मामला, परंतु यहाँ पर जो देखना है वो ये हो जाएगा, जो दूध है यहाँ पर वो ज्यादा बेटर ऑप्शन हमारा है, ठीक है, वो ज्यादा बेटर ऑप्शन क्या है हमारा? दूध हो जाएगा। सामान्यतः आपको परिभाषा ही रखनी है। द्रव्यवाचक sangya के और उदाहरण क्या हो जाएंगे? सोना हो जाएगा, चांदी हो जाएगा, आपका तांबा हो जाएगा, ठीक है, आपका दूध हो जाएगा, आपकी चीनी हो जाएगी। तो ये सब चीजें जो आपकी हो जाएंगी ये सब आपकी द्रव्यवाचक sangya में चले जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द भाववाचक sangya हैं? सभी शब्द भाववाचक sangya हैं। तो अमीर, गरीब, समूह, मिठास, ये तो यहीं खत्म हो गया, ठीक है। समूह, समूह थोड़ी है कोई आपका भाववाचक sangya है। जवानी, खटास, है ना, ये देखो जवानी और खटास, ये आ, ये क्या हो गया आपका, ये आपका गुणधर्म बता रहा है, ये सब चीजें, ये तो हो सकता है। पुस्तक क्या है आपका? पुस्तक यहाँ पर आपका जातिवाचक हो गया, गंगा आपका व्यक्तिवाचक, ये भी खत्म, ठीक है। उसके बाद रसीला, किस चीज के बारे में बता रहा है? गुणधर्म के बारे में। कड़वाहट गुणधर्म के बारे में बता रहा है। बुढ़ापा अवस्था के बारे में बता रहा है। उन्नति अवस्था के बारे में बता रहा है। तो अगर कोई sangya शब्द किसी चीज की अवस्था के बारे में, गुण के बारे में, दोष के बारे में, ठीक है, दशा के बारे में इत्यादि इन सब के बारे में बताए तो वो क्या होती है? bhavvachak sangya होती है। रसीला गुण है, कड़वाहट एक, एक दोष है, बुढ़ापा एक अवस्था है, उन्नति एक अवस्था। बात समझ में आई? तो यही हमारा ऑप्शन इसमें हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राम ने सुरेश के साथ मित्रता का निर्वाह किया, इसमें bhavvachak sangya, ये देखो मित्रता, मित्रता क्या है? एक भाव है। bhavvachak sangya में एक बात और ऐड कर लीजिए, किसी वस्तु के बारे में ये बात तो बताता है, साथ में किसी न किसी इमोशन, भाव के बारे में बात होती है, ठीक है। तो मित्रता क्या है? एक भाव है, एक एक सेंटिमेंट है, तो मित्रता क्या हो जाएगा इसमें आपका? bhavvachak sangya हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक sangya नहीं है? समूहवाचक sangya का मतलब यह है कि आपको ग्रुपिंग दिखाई दे। जैसे क्या है, आपका भीड़ हुआ, आपकी सभा, सभा क्या होती है? सभा अकेले आदमी की तो होती नहीं है, दस बीस तीस चालीस पचास सौ लोग बैठते हैं, सभा होती है। क्लास एक बच्चे की तो होती नहीं है, वहां पे दस बीस तीस बच्चे बैठते हैं। भीड़ जो होती है, भीड़ जो होती है वो आपकी क्या है, मतलब हजारों लोग हो सकते हैं उसमें, सैकड़ों लोग हो सकते हैं, लाखों लोग हो सकते हैं, तो कलेक्टिव है, है ना, एक जगह कलेक्शन है। तो ये तीनों की तीनों आपकी समूहवाचक sangya है। दौड़ आपकी समूहवाचक sangya नहीं है। जो दौड़ है वो आपकी कोई वो थोड़ी, दौड़ का मतलब तो आपका एक क्रिया की तरह से आपको दिखाई दे रहा है, तो दौड़ आपकी समूहवाचक sangya नहीं है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से sangya है, क्या है sangya इसमें? ये दिख रहा है क्लियरली हमको, सभा दिख रहा है। सभा क्या है? समूहवाचक sangya है। पतला, हरा, गहरा, ये विशेषण है। हरा पत्ता, पत्ते की विशेषता, पतला लड़का, लड़के के बारे में कुछ बातचीत, गुण या अवगुण, गहरा गड्ढा, गड्ढे के बारे में बात, तो ये तीनों विशेषण है, ये आपकी समूहवाचक sangya. अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से sangya का उदाहरण नहीं है। तो sangya का उदाहरण नहीं है, तो देखो मानव क्या है? मानव जाति को बता रहा है, क्या है? jativachak sangya. पटना है, किस शहर का नाम बता रहा है, तो क्या बता रहा है आपका, क्या बता रहा है आपका? ये आपका व्यक्तिवाचक हो गया। सुंदरी किसी गुण दोष की बात हो रही है, तो आपका किसमें चला गया? भाववाचक में चला गया। वह क्या है? वह आपका एक प्रकार का सर्वनाम है और यही हमारा उत्तर। अगला हमारा प्रश्न है, बड़े बड़ाई ना करें, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टके है मोल। बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है? रहीम द्वारा लिखित इन पंक्तियों में बड़े शब्द का प्रयोग जिस रूप में हुआ है वह है। क्या जबरदस्त क्वेश्चन है भाई साहब, हिला देगा बिल्कुल।
इस बारे में बोल रहा है, बड़े। सही बड़े नहीं है, बड़े। बड़े कैसे? बड़े। यहाँ पर क्या बात है? बड़े बड़ाई ना करें, बड़े ना बोलें बोल, और रहीमन हीरा कब कहें लाख टके है मोल। ये जो शब्द है ये क्या बोल रहा है? यानी कि ये कुछ ऐसे लोगों की बात कर रहा है, किसी ऐसे गुणवान व्यक्ति की बात कर रहा है। ये बड़े शब्द जो अपनी बड़ाई खुद नहीं करते हैं, जो बड़े बोल नहीं बोलते हैं, ठीक है। उदाहरण क्या दे रहे हैं? रहीमन हीरा कब कहे लाख टके है। हीरा कब कहता है कि मेरा लाख टके दाम है, लाख रुपए का हूं मैं। तो ये बड़े जो है यहाँ पर ये किसी एक प्रकार के लोगों के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पर ये sangya की तरह से प्रयोग हो रहा है। बड़े क्या है कि मतलब इस तरह के लोग हैं बड़े। बड़े का मतलब यहाँ पर क्या है, एक sangya की तरह से बर्ताव कर रहा है, है ना? समझ में आ रही है बात? बड़े क्या है, एक sangya की तरह से बर्ताव कर रहा है कि एक प्रकार के व्यक्ति, किस प्रकार के व्यक्ति? जो उदार हैं, जो गुणवान हैं, उन एक प्रकार के व्यक्तियों को इंगित कर रहा है बड़े शब्द। तो ये किस प्रकार व्यक्ति बिहेव कर रहा है? sangya की तरह। और sangya में भी कौन सी? jativachak sangya की तरह से बर्ताव। समझ में आ रहा हो कौन सा? अगला प्रश्न है, अचूक विशेषण के साथ में sangya है। देखो अचूक के साथ क्या लिखा जाता है? अचूक के साथ लिखा जाता है निशाना। अचूक के साथ चोट, भाई मेरे तो अचूक चोट लग गई यार आज, ऐसे थोड़े बोलते हैं यार मेरा अचूक नेत्र फूट गया भाई आज, क्या भाई अचूक जवाब दिया, ऐसा तो नहीं होता। सामान्य सी बात है, अचूक एकदम से बोला भाई निशाना, ठीक है, तो अचूक अचूक निशाना, ठीक है, तो अचूक निशाना, निशाना क्या है? sangya है, ठीक है, और अचूक क्या है? विशेषण। निशाने की विशेषता बता रहा है कि कैसा है भाई, अचूक निशाना, ठीक है। आखिरी प्रश्न है हमारा, हमें अपशब्द नहीं बोलना चाहिए, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द क्या है? तो अपशब्द की बात आ रही है तो सीधे सीधे आप लगाएंगे क्या? sangya लगाएंगे। तो उम्मीद कर रहा हूं आपको सारे CONCEPT क्लियर हुए होंगे, ठीक है। अगर कोई आपका डाउट रह गया है तो आप मुझे बता दीजिए। क्लास कैसी लगी ये आप ज़रूर बताइए। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और और भी कुछ बातें हों तो आप कह सकते हैं। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI की पाठशाला। मैं हूँ राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।